Hello guys, welcome back to this channel. So guys, कैसे हो? आई होप आप सभी लोग बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि अपने Vivo T2 Pro 5G phone में फ़ोन का notification panel या फिर जो status bar है उसे किस तरीके से चेंज करें। यहाँ पर अभी आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का जो नॉर्मली status bar है या फिर जो notification panel है वो आपके फ़ोन में आपको मिलता है, लेकिन ये जो status bar है ये काफ़ी सारे लोगों को पसंद नहीं आता, वो इसे यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि अपने फ़ोन का कुछ इस तरीके का नॉर्मल दिखने वाले status bar को यहाँ पर चेंज करके कुछ इस तरीके का कैसे करें, जो कि यहाँ पर देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है, यूज़ करने में भी काफ़ी आसान होता है। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को इसी को चेंज करके दिखाने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है। सो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन पे ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको इसे चेंज करने के लिए सबसे पहले तो गाइस आपको प्ले स्टोर से कुछ इस तरीके की एक ऐप मिलेगी। गाइस ये ऐप आपको एम आई control centre लिख के आप सर्च करोगे तो आपको ये ऐप मिल जाएगी। तो आपको क्या करना है, इसको लाना है। इसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से क्लिक करके इसे यहाँ पर ओपन कर लेना है। आप जैसे ओपन करने के लिए क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये जो ऐप है ये ओपन होने में थोड़ा टाइम लगाती है, लगभग ये 25 से 30 सेकंड लगाती है ओपन होने में। तो यहाँ पर हम वेट कर लेते हैं इस ऐप को यहाँ पर ओपन होने देने का। जब तक ऐप ओपन होती है जब तक चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। ओपन होते ही आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो यहाँ पर ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, तो सिंपली से आपको अलाउ वाली बटन पे क्लिक करके यहाँ पर परमिशन दे देना है। और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको चारों ऑप्शन को कुछ इस तरीके से अलाउ करते करते सभी को यहाँ पर ऑन कर देना। ऑन करने के बाद गाइस यहाँ पर कुछ इस तरीके से लोडिंग होना डबल से स्टार्ट हो जाएगा ऐप का। ऐप का यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि ये जो ऐप है यहाँ पर लोड होने में थोड़ा टाइम लगाती है। इसके बाद यहाँ पर गाइस आपको डबल से दो ऑप्शन और मिल जाएंगे, जिसमें आपको नोटिफिकेशन वाला जो ऑप्शन है उसे यहाँ पर सिंपली से जिस तरीके से आपने पहले वाले ऑप्शन ऑन किए थे उसी तरीके से यहाँ पर इसे भी ऑन है। ऑन करते ही गाइस यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये जो ऐप है यहाँ पर ओपन होना स्टार्ट हो जाएगी। ओपन होने के बाद गाइस यहाँ पर ये जो ऐप है ये कुछ इस तरीके से आपको आपके फ़ोन में शो होगी, जैसे कि यहाँ पर शो हो रही है। यहाँ पर ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगी, सॉरी गाइस यहाँ पर या तो आपको सिंपली से ऊपर नीचे हर तरफ ओके कर देना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पर ऐप ओपन होने के बाद आप जैसे यहाँ पर control centre को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से चेंज होकर आपके फ़ोन में शो होने लग जाएगा। इसके साथ साथ आप जैसे नीचे आओगे तो यहाँ पर आप इसका कलर, डाटा यूजेस या फिर जो भी पॉपअप होते हैं उसे यहाँ पर एडिट करके चेंज भी कर सकते हो। आज का वीडियो इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।